गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं नेहा खंडेलवाल आज की कक्षा में आपका स्वागत करती हूँ। बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा पाँच की गणित विषय और इसमें हमारा पंद्रहवा अध्याय है धारिता। तो बच्चों, आज हम इस अध्याय में करेंगे प्रश्नावली पंद्रह पॉइंट दो। बच्चों, प्रश्नावली पंद्रह पॉइंट दो का प्रश्न नंबर एक से छह तक आज हम हल करेंगे। तो करते हैं पहला प्रश्न। यहाँ लिखा हुआ है तीन सही एक बटा दो किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं। बच्चों, यहाँ पर हमें किलोमीटर को बदलना है मीटर में। तो हमें पता है कि एक किलोमीटर में होते हैं एक हजार मीटर। तो बच्चों, किलोमीटर है वो है बड़ी इकाई और जो मीटर है वो है छोटी इकाई। तो यहाँ पर बच्चों बड़ी इकाई को हमें बदलना है छोटी इकाई में, तो हमें क्या करना होगा, हमें करना होगा गुणा। और गुणा किससे करेंगे हम, एक हजार से, क्योंकि एक किलोमीटर में होते हैं एक हजार मीटर। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर है तीन सही एक बटा दो किलोमीटर, उसको हमें बदलना है मीटर में। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर तीन किलोमीटर तो है पूरा और आधा किलोमीटर और है। तो बच्चों किलोमीटर को मीटर में बदलने के लिए हम एक हजार से गुणा करते हैं। तो बच्चों तीन को भी हम करेंगे एक हजार से गुणा और इसी तरह एक बटा दो को भी हम करेंगे एक हजार से गुणा। तो यह किसमें बदल जाएगा, मीटर में बदल जाएगा। अब बच्चों करते हैं एक हजार से तीन को गुणा। तो तीन का पहाड़ा जीरो बार बोलेंगे तो जीरो आएगा, तीन का पहाड़ा जीरो बार बोलेंगे तो भी जीरो आएगा, तीन का पहाड़ा जीरो बार बोलेंगे तो जीरो आएगा, तीन का पहाड़ा एक बार बोलेंगे तो आएगा तीन। तो यहाँ पर कितने आ गए हैं, तीन हजार मीटर। अब बच्चों एक बटा दो को भी हमें करना होगा एक हजार से गुणा, ताकि ये बदल जाए मीटर में। तो बच्चों यहाँ पर देखिए ऊपर ऊपर वाली संख्या गुणा होती है और नीचे वाली संख्या का भाग लग जाता है। तो बच्चों दो का भाग एक में नहीं जा सकता है क्योंकि दो के पहाड़े में एक नहीं आता है, इसलिए दो का भाग हम देंगे एक हजार में। तो देते हैं बच्चों दो का भाग एक हजार में। बच्चों सबसे पहले हम लेंगे दो अंक, क्योंकि जो पहला अंक है एक वो दो से छोटा है। अब दो का पहाड़ा बोलते हैं बच्चों की दस में कितनी बार भाग जाता है, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तीन छह, दो चौक आठ और दो पंजे दस। तो दो का पहाड़ा पांच बार बोलने पर आते हैं दस। अब दस में से दस घटाने पर जीरो शेष रहते हैं जिसका कोई मान नहीं है। ऊपर से उतारेंगे हम जीरो, यानी दो का भाग हमें देना है जीरो में, तो कितनी बार जाएगा, जीरो बार ही जाएगा। अब जीरो में से जीरो घटाने पर जीरो शेष रहता है जिसका कोई मान नहीं है। अब उतारेंगे जीरो, यानी दो का भाग हमें देना है जीरो में। तो बच्चों दो का पहाड़ा जीरो बार बोलने पर आता है जीरो। तो यहाँ पर कितने आ गए, पाँच सौ। यानी दो का भाग जब हम एक हजार में देते हैं तो कितनी बार जाता है, पाँच सौ बार जाता है। अब बच्चों ऊपर ऊपर वाली संख्या गुणा करना है, यानी पाँच सौ को हम एक से गुणा करेंगे तो कितने आते हैं, पाँच सौ ही आते हैं। तो यह क्या है, मीटर।
अब बच्चों इन दोनों मीटर को हम जोड़ देते हैं, यानी तीन हज़ार में हम जोड़ेंगे पाँच सौ। तो यहाँ पर हम लिखेंगे तीन हज़ार और इसके नीचे लिखेंगे पाँच सौ। अब देखिए बच्चों पाँच सौ में तीन ही अंक है, इकाई, दहाई और सैकड़ा, जिसको हमने इकाई, दहाई और सैकड़े के नीचे लिख दिया है। अब जोड़ते हैं बच्चों, ज़ीरो में ज़ीरो जोड़ने पर ज़ीरो आता है, ज़ीरो में ज़ीरो जोड़ने पर भी ज़ीरो आता है, पाँच के ऊपर है ज़ीरो तो पाँच ही आएगा, तीन के नीचे कोई संख्या नहीं है तो तीन ही आएगा। तो यहाँ पर हो गया है तीन हज़ार पाँच सौ मीटर। तो बच्चों तीन सही एक बटा दो किलोमीटर में होते हैं तीन हज़ार पाँच सौ मीटर। अब करते हैं बच्चों प्रश्न नंबर दो। यहाँ लिखा हुआ है छह हज़ार पाँच सौ ग्राम को किलोग्राम में बदलिए, मतलब यहाँ पर ग्राम को हमें बदलना है किलोग्राम में। तो हमें पता है कि एक किलोग्राम में होते हैं एक हज़ार ग्राम। तो बच्चों जो ग्राम इकाई है वो है छोटी इकाई, उसको हमें बदलना है बड़ी इकाई में, किलोग्राम इकाई में। तो बच्चों छोटी इकाई को बड़ी इकाई में बदलने के लिए हमें करना होता है भाग, और भाग किसका करेंगे हम? एक हज़ार का, क्योंकि एक किलोग्राम में होते हैं एक हज़ार ग्राम। यानी बच्चों छह हज़ार पाँच सौ को अगर हम किलोग्राम में बदलते हैं तो इसमें हम भाग देंगे एक हज़ार का, तो यह किसमें बदल जाएगा? किलोग्राम में। अब भाग देते हैं बच्चों, सबसे पहले हम ऊपर और नीचे की ज़ीरो काट देते हैं, और किधर से काटेंगे हम? दाईं तरफ़ से। यहाँ की एक ज़ीरो काटी, यहाँ की भी हमने एक ज़ीरो काट दी है, यहाँ की एक ज़ीरो काटी और यहाँ की भी एक ज़ीरो हमने काट दी है। अब ऊपर बचे हैं पैंसठ और नीचे बचे हैं दस। अब बच्चों हमें इन दोनों को ऐसी संख्या से काटना है कि जिस संख्या का इन दोनों संख्याओं में पूरा पूरा भाग जाता है। तो देखिए बच्चों पाँच का भाग पैंसठ में भी जा सकता है पूरा पूरा और दस में भी जा सकता है। तो बच्चों हम पाँच से इन दोनों संख्याओं को काटेंगे, तो पाँच का भाग हम देंगे सबसे पहले पैंसठ में। तो देखिए बच्चों हम पहले लेंगे एक अंक, यानी पाँच का भाग हमें देना है छः में। तो पाँच एक कम होते हैं पाँच। अब छः में से पाँच घटाने पर आता है एक, ऊपर से हम उतारेंगे पाँच। कितने हो गए हैं यहाँ पे? पंद्रह। अब पाँच का भाग हमें देना है पंद्रह में, तो पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह। तो पाँच का पहाड़ा तीन बार बोलने पर आते हैं पंद्रह, और पंद्रह में से पंद्रह घटाने पर कोई भी संख्या शेष नहीं रहती है। तो जो पाँच का भाग पैंसठ में कितनी बार गया है? तेरह बार। तो यहाँ पर हम लिखेंगे तेरह। अब बच्चों पाँच का ही भाग हम देंगे दस में, तो बच्चों पाँच का पहाड़ा दो बार बोलने पर आते हैं दस। अब दस में से दस घटाने पर ज़ीरो शेष रहता है, तो बच्चों यहाँ पर हम लिखेंगे दो। यहाँ पर कितने आ गए हैं बच्चों? तेरह बटा दो, और ये क्या है? किलोग्राम। आप देखिए बच्चों ऊपर है तेरह, नीचे है दो, यानी नीचे छोटी संख्या है, तो बच्चों हम भाग दे सकते हैं ताकि ये मिश्रित भिन्न में बदल सके। यानी तेरह में हम भाग देंगे दो का, तो यहाँ पर हम भाग देते हैं तेरह में दो का। अब बच्चों दो का पहाड़ा हमें इतनी बार बोलना है कि वो तेरह से अधिक ना हो। दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तीन छह, दो चौक आठ, दो पंजे दस, दो छह बारह, दो सत्ते चौदह। तो सात बार बोलने पर चौदह आते हैं, वो तेरह से अधिक है, इसलिए हम छह बार ही पहाड़ा बोलेंगे। तो दो का पहाड़ा छह बार बोलने पर आते हैं बारह।
अब घटाते हैं बच्चों, ऊपर तीन है, नीचे है दो तो तीन में से दो घटाने पर एक शेष रहता है। अब देखिए बच्चों, कोई भी संख्या नहीं है ऊपर उसे उतारने के लिए, इसलिए बच्चों जो एक है वो है शेषफल। तो हम इसे कैसे लिखेंगे? छह सही एक जो शेषफल के रूप में है उसको हम ऊपर लिखेंगे और जिस संख्या का हमने भाग दिया है वो लिख देंगे नीचे। तो यहाँ पर आ गया छह सही एक बटा दो किलोग्राम, यानी 6500 ग्राम में होते हैं छह सही एक बटा दो किलोग्राम। अब करते हैं तीसरा प्रश्न। यहाँ लिखा हुआ है 2250 मिलीलीटर को लीटर में बदलिए। यहाँ पर बच्चों मिलीलीटर इकाई को हमें लीटर इकाई में बदलना है, तो हमें पता है कि एक लीटर में होते हैं 1000 मिलीलीटर। तो बच्चों मिलीलीटर इकाई है वो है छोटी इकाई और लीटर इकाई है बड़ी इकाई। तो छोटी इकाई को जब हम बड़ी इकाई में बदलते हैं तो हमें देना होता है भाग, और भाग किसका देंगे हम? 1000 का। यानी 2250 मिलीलीटर को अगर हम लीटर में बदलते हैं तो इसमें हमें भाग देना होगा 1000 का। तो यह किसमें बदल जाएगा? लीटर में बदल जाएगा। अब बच्चों भाग देते हैं तो सबसे पहले हम काटेंगे जीरो दाहिनी तरफ से। यहाँ पर एक जीरो कटी, यहाँ पर भी एक जीरो हमने काट दी है। अब बच्चों ऊपर नीचे जीरो काटने के लिए नहीं है क्योंकि नीचे तो जीरो है लेकिन ऊपर नहीं है। अब बच्चों ऐसी संख्या से हमें इन दोनों संख्याओं को काटना है जिसका कि इन दोनों संख्याओं में पूरा पूरा भाग जाता है। देखिए बच्चों पाँच का भाग हम देकर देखते हैं, दोनों में पूरा पूरा जाएगा। तो पाँच का भाग सबसे पहले हम देंगे 225 में। देखिए बच्चों दो अंक हम यहाँ पर लेंगे क्योंकि जो एक अंक है दो वो पाँच से छोटा है, यानी पाँच का भाग हमें देना है बाईस में। तो पाँच का पहाड़ा हम लिखते हैं पाँच कम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौक बीस और पचास पच्चीस। तो पाँच का पहाड़ा अगर हम पाँच बार बोलते हैं तो पच्चीस आता है जो कि बाईस से अधिक है, इसलिए हम पाँच का पहाड़ा बोलेंगे चार बार, तो कितने आएंगे बीस। अब बाईस में से बीस घटाना है तो देखिए दो में से जीरो घटाने पर दो शेष बचता है और दो में से दो घटाने पर जीरो शेष बचता है जिसका कोई मान नहीं है। अब उतारेंगे हम पाँच, यानी पाँच का भाग हमें देना है पच्चीस में, तो कितनी बार जाएगा? पाँच बार जाएगा। और 25 में से 25 घटाने पे जीरो शेष रहता है, यानी पाँच का भाग अगर हम 225 में देते हैं तो वह कितनी बार जाता है? 45 बार जाता है। तो बच्चों पाँच से हम 225 को काटते हैं, कितनी बार काटते हैं वो? 45 बार। अब बच्चों पाँच से ही हमें नीचे वाली संख्या काटनी है, यानी पाँच का ही हम भाग देंगे सौ में। बच्चों पाँच का भाग हम देंगे सबसे पहले दस में, तो पाँच का पहाड़ा दो बार बोलने पर आते हैं दस। अब दस में से दस घटाने पर जीरो शेष रहता है जिसका कोई मान नहीं है। ऊपर से हम उतारेंगे जीरो और ऊपर से जो संख्या उतरी है उसमें भाग देना हो गया है जरूरी, यानी पाँच का भाग हमें देना है जीरो में, तो कितनी बार जाएगा? जीरो बार जाएगा। और यहाँ पर कितने आ गए हैं बच्चों? बीस।
अब देखिए ऊपर 45 आ गए हैं, नीचे आ गए हैं 20। अभी बच्चों ये पाँच से दोबारा काटी जा सकती है क्योंकि पाँच के पहाड़े में 45 भी आते हैं और 20 भी आते हैं। तो देखिए बच्चों पाँच का पहाड़ा हम लिखते हैं पचम पच्चीस, पाँच छक्का तीस, पाँच सात पैंतीस, पाँच अट्ठे चालीस और पाँच नौ पैंतालीस। तो देखिए पाँच के पहाड़ा अगर हम नौ बार बोलते हैं तो आते हैं पैंतालीस और पाँच का पहाड़ा अगर हम चार बार बोलते हैं तो कितने आते हैं बीस। तो बच्चों पैंतालीस को हम काटेंगे पाँच से, कितनी बार काटेंगे? नौ बार। और बच्चों बीस को काटेंगे हम चार बार। अब देखिए ऊपर आ गए हैं नौ, नीचे आ गए हैं चार, ये क्या है? लीटर। अब बच्चों नीचे छोटी संख्या है, ऊपर है बड़ी संख्या, यानी नीचे वाली संख्या का हमें भाग देना है ऊपर वाली संख्या में ताकि ये मिश्रित भिन्न में बदल सके। बच्चों यहाँ पर हम भाग देते हैं चार का भाग नौ में। तो चार का पहाड़ा हम बोलते हैं कि नौ में कितनी बार भाग जाता है, चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार तिया बारह। तो तीन बार पहाड़ा बोलने पर बारह आते हैं, वो नौ से अधिक है, इसलिए हम दो बार ही पहाड़ा बोलेंगे तो कितने आते हैं आठ। अब बच्चों नौ में से आठ घटाने पर एक शेष रहता है। अब बच्चों जो शेषफल के रूप में संख्या है उसको हम यहाँ लिखेंगे और जिस संख्या का हमने भाग दिया है उसको हम यहाँ लिखेंगे। तो ये कितने आ गए हैं दो सही एक बटा चार, और ये क्या है लीटर, यानी 2250 मिलीलीटर में होते हैं दो सही एक बटा चार लीटर। अब करते हैं बच्चों प्रश्न नंबर चार। यहाँ लिखा हुआ है 18,000 मिलीलीटर को लीटर में बदलिए। यहाँ पर बच्चों मिलीलीटर इकाई को हमें बदलना है लीटर में, तो हमें पता है कि एक लीटर में होते हैं एक हजार मिलीलीटर। तो जो मिलीलीटर इकाई है वो है छोटी इकाई और लीटर इकाई है बड़ी इकाई। तो छोटी इकाई को बड़ी इकाई में बदलने के लिए हमें क्या करना होता है, हमें देना होता है भाग, और भाग किसका देंगे हम, एक हजार का। यानी बच्चों अठारह हजार मिलीलीटर को अगर हम लीटर में बदलते हैं तो हम इसमें भाग देंगे एक हजार का, तो यह किसमें बदल जाएगा, लीटर में बदल जाएगा। तो बच्चों भाग देने के लिए सबसे पहले हम दाईं तरफ से जीरो काटना शुरू करते हैं। तो ऊपर की एक जीरो काटी, नीचे की भी एक जीरो काटी, ऊपर की दूसरी जीरो काटी, नीचे की भी दूसरी जीरो काटी, ऊपर से तीसरी जीरो कटी, नीचे की भी तीसरी जीरो कट गई है। अब बच्चों ऊपर क्या बचा है अठारह और नीचे बचा है एक, और ये क्या है लीटर। अब जो नीचे वाली संख्या का हमें भाग देना है ऊपर वाली संख्या में, यानी एक का भाग हम देंगे अठारह में। तो बच्चों एक का भाग हम अठारह में देते हैं, तो सबसे पहले एक का भाग हम एक में देंगे तो एक बार जाता है, एक में से एक घटाने पर जीरो शेष रहता है, और ऊपर से उतारेंगे आठ, एक का भाग आठ में जाता है आठ बार, तो कितने आ गए हैं यहाँ पे अठारह लीटर, यानी अठारह हजार मिलीलीटर में होते हैं अठारह लीटर। अब करते हैं बच्चों प्रश्न नंबर पांच। यहाँ लिखा हुआ है पिचहत्तर हजार ग्राम को किलोग्राम में व्यक्त कीजिए। बच्चों यहाँ पर देखिए ग्राम को हमें बदलना है किलोग्राम में, तो हमें पता है कि एक किलोग्राम में होते हैं एक हजार ग्राम। तो जो ग्राम इकाई छोटी होती है, किलोग्राम इकाई होती है बड़ी। तो छोटी इकाई को बड़ी इकाई में बदलने के लिए हमें देना होता है भाग, और भाग किसका देंगे हम? एक हजार का। यानी पिचहत्तर हजार ग्राम को अगर हम किलोग्राम में बदलते हैं तो इसमें हम भाग लगाएंगे एक हजार का, तो यह किसमें बदल जाएगा? किलोग्राम में। अब बच्चों हम भाग लगाते हैं तो सबसे पहले हम दाईं तरफ से जीरो काटना शुरू करते हैं। ऊपर से एक जीरो कटी, नीचे की भी एक जीरो कट गई है। ऊपर से दूसरी जीरो कटी, नीचे की भी दूसरी जीरो कट गई है। ऊपर से तीसरी जीरो कटी है और नीचे की भी तीसरी जीरो कट गई है। अब देखिए बच्चों, ऊपर संख्या बची है पिचहत्तर, नीचे बची है एक, और ये क्या है? किलोग्राम। अब बच्चों नीचे वाली संख्या का हमें भाग देना होता है ऊपर वाली संख्या में, यानी एक का भाग हम देंगे पिचहत्तर में। तो जो एक का पहाड़ा सात बार बोलने पर आते हैं सात, सात में से सात घटाने पर जीरो शेष रहता है, ऊपर से उतारेंगे हम पांच। एक का पहाड़ा पांच बार बोलने पर आते हैं पांच, तो यहाँ पर कितने आ गए हैं? पिचहत्तर, और ये क्या है? किलोग्राम। यानी पिचहत्तर हजार ग्राम को अगर हम किलोग्राम में बदलते हैं तो उसमें होते हैं पिचहत्तर किलोग्राम। अब करते हैं बच्चों प्रश्न नंबर छह। यहाँ लिखा हुआ है ढाई लीटर में कितने मिलीलीटर होते हैं। देखिए बच्चों यहाँ पर लीटर है, उसको हमें बदलना है मिलीलीटर में। तो हमें पता है कि एक लीटर में होते हैं एक हजार मिलीलीटर। तो बच्चों यहाँ पर ढाई लीटर को हमें मिलीलीटर में बदलना है। तो बच्चों ढाई लीटर हम कैसे लिखते हैं? दो सही एक बटा दो लीटर। अब जो लीटर इकाई है वो है बड़ी इकाई और मिलीलीटर इकाई है छोटी इकाई। तो बड़ी इकाई को छोटी इकाई में बदलने के लिए हमें करना होता है गुणा, और गुणा किसे करेंगे हम? एक हजार से। तो जो ढाई का मतलब क्या होता है? ढाई का मतलब होता है दो लीटर और आधा लीटर। तो बच्चों ढाई लीटर को अगर हम मिलीलीटर में बदलते हैं तो हमें करना होगा एक हजार से गुणा, यानी दो को भी हम एक हजार से गुणा करेंगे तो यह बदल जाएगा किसमें? मिलीलीटर में। और बच्चों एक बटा दो लीटर को भी अगर हम मिलीलीटर में बदलते हैं तो इसको भी हम कर देंगे एक हजार से गुणा, तो यह भी बदल जाएगा मिलीलीटर में। अब करते हैं बच्चों, सबसे पहले हम दो को करेंगे एक हजार से गुणा, तो एक हजार गुणा दो हम यहाँ लिखेंगे। अब करते हैं दो का पहाड़ा जीरो बार बोलने पर जीरो आता है, दो का पहाड़ा जीरो बार बोलेंगे तो जीरो आएगा, दो का पहाड़ा जीरो बार बोलेंगे तो भी जीरो आएगा, दो का पहाड़ा एक बार बोलने पर आता है दो, तो यहाँ पर कितने हो गए हैं? दो हजार मिलीलीटर। अब बच्चों एक बटा दो को हम करेंगे एक हजार से गुणा, तो देखिए ऊपर ऊपर वाली संख्या गुणा होती है, नीचे वाली संख्या का लगता है भाग। तो देखिए बच्चों दो के पहाड़े में एक नहीं आता है तो दो का भाग एक में नहीं जाएगा, इसलिए हम दो का भाग देंगे एक हजार में। तो देते हैं बच्चों दो का भाग एक हजार में।
तो बच्चों दो का पहाड़ा हम बोलते हैं कि दस में कितनी बार भाग जाता है, तो दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तीन छः, दो चौक आठ और दो पंजे दस। दो का पहाड़ा पांच बार बोलते हैं तो आते हैं दस। अब दस में से दस घटाने पर जीरो शेष रहता है जिसका कोई मान नहीं है। अब ऊपर से हम एक संख्या उतार लेंगे, वो है जीरो। अब दो का भाग जीरो में कितनी बार जाता है? जीरो बार जाता है। जीरो में से जीरो घटाने पर जीरो शेष रहते हैं जिसका कोई मान नहीं है। ऊपर से हम उतारेंगे जीरो। अब दो का भाग जीरो में कितनी बार जाएगा? जीरो बार ही जाएगा। तो यहाँ पर कितने आ गए? पाँच सौ। यानी दो का भाग जब हम एक हजार में देते हैं तो कितनी बार जाता है? पाँच सौ बार जाता है। अब बच्चों पाँच सौ को हमें गुणा करना है एक से, तो बच्चों पाँच सौ को एक से गुणा करने पर कितने आते हैं? पाँच सौ, और ये क्या है? मिलीलीटर। अब देखिए बच्चों यहाँ पर आ गए हैं दो हज़ार मिलीलीटर और यहाँ पर आ गए हैं पाँच सौ मिलीलीटर। अब इन दोनों को हम जोड़ते हैं, दो हज़ार में हम जोड़ेंगे पाँच सौ। जीरो के नीचे जीरो है तो जीरो आएगा, जीरो के नीचे जीरो है तो जीरो आएगा, पाँच के ऊपर जीरो है तो पाँच ही आएगा, दो के नीचे कोई संख्या नहीं है तो दो ही आएगा। तो यहाँ पर आ गए हैं दो हज़ार पाँच सौ मिलीलीटर, यानी ढाई लीटर में होते हैं दो हज़ार पाँच सौ मिलीलीटर। तो बच्चों आज हमने प्रश्नावली पंद्रह पॉइंट दो के प्रश्न नंबर एक से छः तक हल कर लिए हैं। अब बच्चों इसके आगे के प्रश्न बच्चों हम अगली कक्षा में करेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।